कौन सा दूद पीना बैतर होता है भैस का या गाय का आप लोग जानते हैं कई बार आपने सुना होगा छोटे बच्चों को भैस का दूद नहीं गाय का दूद पिलाना चाहिए वो आखर ऐसा क्यों बोलते हैं तो यहां जानेंगे संपूर जानकारी दोनों के डिफरेंस भी दोनों के दूद में क्या डिफरेंस होता है और किन लोगों को कौन सा दूद पीना चाहिए आखर आपको अगर वजन घटाना है तो कौन सा दूद पिए और अगर वजन को बढ़ाना है तो फिर कौन सा दूद पिए फुल टोन और डबल टोन दूद क्या होता है यह भी नहीं हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सस्क्राइब जरूर कर लें जो कि आपको ऐसी इंफर्मेटिंग और अमेजिंग वीडियो रोजाना यहां इस चैनल पर मिलती रहेगी तो आएए देखते हैं बच्पन सही आपने सुना होगा कि हमें रोजाना एक ग्लास दूद ज होता है और सरीर में क्या प्रवाव डालता हैmaником के घ rinse को सरीर के हसाब से अगर जपीया पाया जाता है वहीं भैस के दूद की अगर बात की जाए उसमें 9% SNF याने solid not fat होता है और वहीं गाए के दूद की बात करें तो इसमें solid not fat 8.5% होता है SNF का मतलब होता है दूद में पानी और fat के अलाबा और जो minerals वगेरा nutrition रहते हैं वो कहलाता है SNF डाइटीशन डॉक्टर विजियसरी बताती है कि जो full cream दूद होता है उसमें fat की मात्रा 8-9% की होती है और ये दूद भैस का होता है जबकि गाए के दूद की बात करें तो इसमें इसकी मात्रा कम होती है जिसे कम fat वाला दूद चाहिए वो double tone जितने भी nutrition value रहती है वो सब लगबग भैस के दूद के बराबर ही होती है double tone मतलब fat कम nutrition value जादा भी नहीं same और जो भैस का दूद होता है वो single tone और fat जादा रहता है और बाकि सब nutrition value जो गाय के दूद में रहती वो भी पाया जाता है भैस के दूद में बात करें टूंड और milk tone में तो इसमें 400 से अधिक fatty acid पाय जाते हैं दूद में मौझूद fat से ही toned की मात्रा तही की जाती है कि यह single tone है और double tone है दोनों ही तरह के दूद cholesterol और fat से बचाते हैं लेकिन आपको मैं बता दूद की हमारे इंडिया में जो सबसे जादा दूद की डिमांड होती है वो भैस के दूद की ही डिमांड करते हैं क्योंकि भैस के दूद में मलाई जादा बनती है दूद थोड़ा जादा गारा रहता है और 15 से 16 की इतनी भी nutrition value रहती हैं वो सब सेम रहती है और इसे skimd नाम से market में बेचा जाता है skimd milk आपने सुना होगा skimd milk में protein, calcium, vitamins and nutrition सभी भाए जाते है फैट की वज़े से कई लोगों को दूद पीने से allergy होती है ऐसे लोग skimd वाला जो milk होता है वो पी सकते है और एक चीज और बता दूद में फैट कम होता वो असानी से पच जाता है जब हम बात करते हैं गाय और भैस के दूद की तो गाय का दूद आप सभी को पता है कि गा भी कम होता है भैस के दूद में potassium, magnesium, calcium, phosphorus यह सभी nutrition value अधिक होता है बात करें अगर vitamins की तो गाय के दूद में vitamins अधिक पाया जाता है इसी वज़े से गाय का दूद जो है वो असानी से पच जाता है आके fat अधिक होने के क्या नुक्सान दूद में calcium की भरपूर मात्रा होती है दात और हड्डियों को मजबूत करने के लिए इसे बहुत ही अच्छा माना जाता है लेकिन दूद में मौझूद fat से cholesterol level बढ़ जाता है इससे heart attack और stroke आने का खतरा भी बढ़ जाता है इसलिए ये fat वाला दूद थोड़ा सा कई लोगों के लिए हानुकारक हो सकता है अगर अगर आपको वजन कम करना हो तो कौन सा दूद भी अगर आपको वजन कम करना है तो गाय का दूद आप पी सकते हैं क्योंकि गाय के दूद में fat बहुत ही कम होता है इस कारण इसे वजन कम करने के लिए भी पिया जाता है इसमें A1 और A2 दोनों टाइप के protein पाय जाते हैं गाय का दूद पीने से मैटाबॉलिक रेड़ तेजी से बढ़ता है इसलिए सभी को गाय का दूद पीना चाहिए साका आरी लोगों के लिए सबसे पसंदा डिस जो होती है वो होती है पनीर जी है पनीर इसमें अधिक मातरा में प्रोटीन और कैलसियम पाया जाता है पनीर भी गाय के दूस से अगर बना हो तो इसे बहतर माना जाता है क्योंकि गाय के दूस से बने पनीर में कम कैलोरी और कम बसा होता है वजन अगर आपको घटाना है तो आप भी गाय के दूर से बना पनीत का सेवन कर सकते हैं वीडियो अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सस्क्राइब जरूर करके जाएं और वीडियो को सेयर करें क्योंकि ऐसे इंफर्म